हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल टॉक्स फॉर you में। दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि Marwari college ranchi में यूजी वोकेशनल कोर्स के लिए Marwari college ranchi ने फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट जारी कर दिया है। तो आज के इस वीडियो में इसी से रिलेटेड मैं आप सभी को यूजी वोकेशनल कोर्स के एडमिशन के लिए एडमिशन प्रोसेस बताने वाला हूँ। साथ ही साथ एडमिशन के लिए लास्ट डेट क्या रहेगा और कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है एडमिशन के लिए, इसके अलावा एडमिशन फ़ी कितना रहने वाला है वो भी बताने वाला हूँ। ठीक है, तो जिन्होंने भी मारवाड़ी कॉलेज में यूजी वोकेशनल कोर्सेज के लिए फॉर्म अप्लाई किया है उन सभी से रिक्वेस्ट है एटलीस्ट एक बार इस वीडियो को जरूर देख ले। ये वीडियो I hope आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। ठीक है, तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करते चलना ताकि आपको इस तरह के हेल्पफुल वीडियो और Marwari college ranchi से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सके। ठीक है, इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram ग्रुप का भी लिंक दिया गया है, उसको भी ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे मैं मिलूंगा, आपका जो भी क्वेश्चंस एंड doubts हो या फिर कुछ भी क्वेरी हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो, वहाँ पे आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए दोस्तों मैं सबसे पहले आपको ये बता देता हूँ कि कहाँ से आप ये जो फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट जारी किया गया है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद बाद में देखेंगे कि क्या यहाँ पे प्रोसेस रहने वाला है सिलेक्शन लिस्ट का एडमिशन के लिए। ठीक है, तो सबसे पहले गूगल में सर्च करके आपको Marwari college ranchi के ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले ही यहाँ पे एक पॉपअप आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको दोस्तों देखने को मिल जाएगा I T C S, बाकी जो कोर्सेज हैं सभी का जो है फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट जारी कर दिया गया है। उसी से रिलेटेड यहाँ पे आपको लिंक देखने को मिलेगा, आपको इस पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद इस तरह का न्यू पेज ओपन हो करके आ जाएगा, तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है नीचे। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पे ये वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा कट ऑफ का। ठीक है, तो यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे जो सिलेक्शन लिस्ट जारी किया गया है वो देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि कौन-कौन से वोकेशनल कोर्स के लिए यहाँ पे फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट जारी किया गया है। ठीक है, यहाँ पे बी सी एस है या फिर जिसको आप बी सी ए भी कहते हैं, I T है, सी एन डी है, एफ डी है, अमानत है और डी पी एफ एम। ठीक है, इन सभी कोर्सेज के लिए यहाँ पे फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप क्या करना, यहाँ पे जिस भी कोर्स के लिए आपने फॉर्म अप्लाई किया होगा उस कोर्स का यहाँ पे सिलेक्शन लिस्ट आपको डाउनलोड करना है और देख लेना है। अगर आपका सिलेक्शन हो गया होगा तो चलिए मैं आप सभी को आगे ये बताता हूँ कि इसके लिए क्या गाइडलाइंस रहने वाला है या फिर क्या प्रोसेस रहने वाला है एडमिशन का। ठीक है, तो अभी जो भी एडमिशन का प्रोसेस बताने जा रहा हूँ उसको आप ध्यान से सुनिएगा। ठीक है, अदरवाइज आपके लिए कई प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती है। तो यहाँ पे सबसे पहले बताया गया है दोस्तों, यहाँ पे आप देखिएगा, The selected candidates in the list published by the admission committee can take provisional admission only after document verification in the college campus. इसमें बताया गया है कि जो भी यहाँ पे सिलेक्शन लिस्ट पब्लिश किया गया है एडमिशन कमेटी के द्वारा, उसमें जो भी कैंडिडेट सेलेक्टेड है उनको कॉलेज कैंपस में जा कर के अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है। ठीक है, उसके बाद बताया गया है the specified date and time of document verification is attached with the published selection list. देखिए यहाँ पे बताया गया है कि जो भी निर्धारित डेट और टाइम है उसके अकॉर्डिंग आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लेना है, ठीक है। उसके बाद बताया गया है after successful verification of documents the applicants form will be approved and he or she must deposit the requisite amount of admission fee online within 48 hours, ठीक है। देखिए यहाँ पे बताया गया है कि जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट है जिनका यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है, जब उनका डॉक्यूमेंट अप्रूव हो जाएगा कॉलेज के द्वारा, तब उनको यहाँ पे 48 घंटे के अंदर आपको जो एडमिशन फ़ी है वो ऑनलाइन पेमेंट करना होगा, ठीक है। उसके बाद बताया गया कि the admission fees must be paid online only through the college website. देखिए यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपको कॉलेज के वेबसाइट से जो है पेमेंट करना है, ठीक है, और केवल और केवल जो है यहाँ पे ऑनलाइन ही एडमिशन फ़ी पेमेंट होगा, ठीक है। उसके बाद बताया गया है कि at the time of physical verification the selected candidates must bring the following documents original with photocopies with themselves for verification. देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, नीचे मैं आपको अच्छे से बता दूंगा वैसे जो लिस्ट है डॉक्यूमेंट का, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या कहा गया है वो मैं आप सभी को बता दूं कि जब आप कॉलेज जाइएगा तो आपको जो भी डॉक्यूमेंट का लिस्ट है वो ओरिजिनल भी लेते जाना है और साथ में उसका फ़ोटो कॉपीज़ भी लेते जाना है, ठीक है। उसके बाद बताया गया है all the applicants have to bring the hard copies of the application form, registration form and undertaking form with them for verification. देखिए यहाँ पे बताया गया है कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म, रजिस्ट्रेशन फॉर्म और अंडरटेकिंग फॉर्म वेरिफिकेशन के समय लेते जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है the format of registration form and undertaking form is uploaded in our website. Applicants can download and take print of these forms from the college website. ठीक है, यहाँ पे बताया गया है कि आपको जो भी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म है और अंडरटेकिंग फॉर्म है वो कॉलेज के वेबसाइट में ही मिल जाएगा, तो आपको वहाँ से डाउनलोड करना है और उसका प्रिंट आपको निकलवा लेना है, ठीक है। उसके बाद फिलअप करके आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय लेते जाना है। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है the list of documents required with the application form and registration form respectively are listed below. देखिए यहाँ पे जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है उसका लिस्ट आपको दिया गया है, ठीक है। देखिए सबसे पहले मैं आप सभी को यहाँ पे बता दूं कि जो भी डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट है इसको दो सेट में आपको तैयार करना है, ठीक है। पहला सेट होगा एप्लीकेशन फॉर्म के साथ और दूसरा सेट होगा आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म के साथ, ठीक है। तो दो सेट बनाना है, दोनों सेट में अलग-अलग आपको स्टेपलर से पिन मारना है, ठीक है। मतलब दो सेट आपको बना लेना है। तो पहला सेट जिसमें एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आपको डॉक्यूमेंट्स अटैच करना है वो देख लीजिए यहाँ पे, ठीक है। सीरियल नंबर वाइज दिया हुआ है, साथ यहाँ पे डॉक्यूमेंट है, ठीक है। फर्स्ट है यहाँ पे online application form hard copy, ठीक है। सेकेंड है सीएलसी और TC and character certificate original थर्ड है अंडरटेकिंग फॉर्म, फोर्थ नंबर पे है admit card and marksheet class tenth photocopies, fifth number पे है admit card and marksheet class twelfth photocopies, sixth number पे है कास्ट सर्टिफिकेट, और ये जो कास्ट सर्टिफिकेट है केवल जो यहाँ पे एप्लीकेबल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए रहेगा, ठीक है। उसके बाद लास्ट डॉक्यूमेंट है जो है यहाँ पे E W S and B P L card, मतलब कि यहाँ पे जो भी एप्लीकेबल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, ठीक है। इसका भी आपको फ़ोटो कॉपी ही लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक सेट का मैंने आपको डॉक्यूमेंट्स बता दिया। उसके बाद जो यहाँ पे दूसरा सेट होगा वो रजिस्ट्रेशन फॉर्म के साथ होगा। देखिए यहाँ पे बताया गया फर्स्ट नंबर पे ड्यूली फील्ड रजिस्ट्रेशन फॉर्म। देखिए आपको ये कॉलेज की वेबसाइट से ही डाउनलोड करना है और अच्छे तरीके से आपको फिलअप कर लेना है। रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरते समय आप देख लीजिएगा कि कौन सा पेन से आपको फिलअप करना है, क्या उसमें गाइडलाइन है वो भी देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद है migration certificate, original admit card class tenth photocopy, marksheet class twelve photocopy. उसके बाद है पासपोर्ट और स्टाम्प साइज फोटोग्राफ। उसके बाद है फीस रिसिप्ट टू कॉपीज़, ठीक है। तो दोस्तों आई होप समझ में आ गया होगा आपको कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपका लगने वाला है। और एक बार याद दिला दूँ आपको कि यहाँ पे दो सेट बनाना है, ठीक है। एक सेट इन सभी डॉक्यूमेंट्स का होगा और दूसरा सेट इन डॉक्यूमेंट्स का होगा, ठीक है। तो दो सेट में आपको सभी डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लेना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो भी गाइडलाइंस है, जो भी एडमिशन का प्रोसेस है या फिर जो भी यहाँ पे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट है वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ इसमें प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके आप ज़रूर पूछ लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद चलिए मैं आप सभी को बता दूं इसका फीस स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है, मतलब कि एडमिशन के लिए फ़ी कितना लगने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी फ़ी डिटेल्स है वो भी आप अच्छे तरह से देख लीजिए, ठीक है। तो डी पी एफ एम के लिए यहाँ पे जो फ़ी है वो आपका लगने वाला है जनरल और ओ बी सी के लिए पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचास रुपया, ठीक है। साथ में एस सी एस टी के लिए चौदह हज़ार पाँच सौ पचास रुपया, ठीक है। उसके बाद बी सी ए और फिर बी सी एस के लिए आपका अगर आप जनरल हो ओ बी सी हो तो उसके लिए लगेगा पंद्रह हज़ार पचास रुपया, एस सी एस टी के लिए चौदह हज़ार रुपया, ठीक है। उसके बाद बी बी ए है तो बी बी ए का लिस्ट आया नहीं है तो ये आपको नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद सी एन डी है तो सी एन डी में जनरल और ओ बी सी के लिए पंद्रह हज़ार पचास रुपया, एस टी एस सी के लिए चौदह हज़ार रुपया, ठीक है। उसके बाद है एफ डी मतलब कि फैशन डिज़ाइनिंग, तो इसमें जनरल और ओ बी सी के लिए पंद्रह हज़ार पचास रुपया और एस सी एस टी के लिए चौदह हज़ार रुपया, ठीक है। उसके बाद है बायोटेक्नोलॉजी, तो इसका भी लिस्ट आया नहीं है तो यहाँ पे इसको भी छोड़ रहा हूँ। उसके बाद है अमानत कोर्स का, तो अमानत कोर्स में जनरल और ओबीसी के लिए सत्रह हज़ार एक सौ रुपया और एस सी एस टी के लिए सोलह हज़ार छः सौ रुपया। तो यहाँ पे जो भी फी डिटेल्स दिया हुआ है वो भी आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी doubts और कुछ भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लेना, ठीक है। तो अब इसके बाद शायद मैं कुछ भूल रहा हूँ, शायद मैंने आपको नहीं बताया कि लास्ट डेट एडमिशन के लिए क्या है। तो एडमिशन के लिए लास्ट डेट जो है पच्चीस जून है, ठीक है। तो जितने भी सेलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट में सभी पच्चीस जून से पहले जो है अपना एडमिशन करा ले तो सही रहेगा, ठीक है। तो अब आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।